तो amazon पे हम जब भी कभी शॉपिंग करते हैं, कुछ भी चीज़ खरीदते हैं, तो देखो हम discount हमेशा देखते हैं कि इस पे कितना discount हमको मिल रहा है, क्या ऑफर इस पे चल रहा है। ये सारी चीज़ें देखने के बाद हम चीज़ लेते हैं, तो discount हम हमेशा देखते हैं। अब क्या आपको पता है कि amazon पे बहुत सारी चीज़ों पे आपको 28% तक का और discount मिल जाएगा। मतलब कि जो प्राइस आपको discount वगैरह लग के है वो तो ठीक है, लेकिन उस पर भी 28% और आपको discount मिल जाएगा। वो कैसे, मैं आपको एक एग्जांपल देके बताता हूँ। मान लो आप amazon से कोई चीज़ खरीद रहे हो जिसकी प्राइस है पचास हज़ार रुपये। अब उस पचास हज़ार रुपये प्राइस में लिखा हुआ है कि इसमें 28% GST भी इंक्लूड है। तो अब मैं उस पचास हज़ार में से 28% GST अमाउंट की वैल्यू निकालूं जो कि बैठती है दस हज़ार नौ सौ सैंतीस रुपये के आसपास में। अब मैं इसे राउंड फिगर में लेके चलूँ तो आप ग्यारह हज़ार मान लो। पचास हज़ार का प्रोडक्ट था, ग्यारह हज़ार उसमें टैक्स है, तो ग्यारह हज़ार और अगर आप लेस करोगे तो उनतालीस हज़ार रुपये के आसपास का वो प्रोडक्ट आपको मिल सकता है। अब ये इतना बड़ा discount आपको कैसे मिल सकता है, इसका क्या प्रोसेस होता है, कौन-कौन इसको ले सकता है, सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बहुत सिंपल तरीके से बताने वाला हूँ। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जो 28% discount है किन किन लोगों को मिल सकता है। देखो, जिनका अपना रजिस्टर्ड बिजनेस है, जिनके पास GST नंबर है, उन सभी लोगों को amazon पे 28% discount देखने के लिए मिल जाएगा। अब जिनके पास GST नंबर नहीं है उनको ये discount नहीं मिल पाएगा। लेकिन अगर आपका कोई क्लोज फ्रेंड है, कोई रिलेटिव है, कोई फैमिली मेम्बर है जिनका अपना रजिस्टर्ड बिजनेस है, उनके पास GST नंबर है, तो आप उनसे पूछ लेना। पहले आप प्रोसेस समझ लो, बाद में आप उनसे पूछ लेना, वो एग्री करते हैं तो आप उनके बिजनेस पे ये discount ले सकते हो। अब प्रोसेस क्या है वो समझते हैं। आपको क्या करना होगा कि discount लेने के लिए। देखो, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में, लैपटॉप में या कंप्यूटर में गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद आपको ऊपर सर्च करना है Amazon बिजनेस अकाउंट। Amazon की फर्स्ट वाली वेबसाइट आ जाएगी। उसके अंदर आपको अपना जो बेसिकली बिजनेस है वो यहाँ पे रजिस्टर करना होगा। तो उसके लिए जो फर्स्ट में वेबसाइट है आप इसको ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, मैं अपने, अपने फ़ोन में आपको करके बताता हूँ। सबसे पहले आपको कोई भी एक जीमेल चूज़ कर लेना है जिससे आप यहाँ पे रजिस्टर करेंगे। आपके पास कोई भी ईमेल है उसको आप चूज़ कर सकते हैं। ईमेल डाल के आपको गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। उसके बाद क्या होगा कि अंदर आपको अपने बिजनेस की सारी चीज़ें यहाँ पे डालनी होंगी। पहले आपको अपना योर नेम में आप अपना नाम डाल देंगे, ईमेल नीचे आपका ऑलरेडी फिल आएगा, उसके नीचे आप कोई भी पासवर्ड डाल देंगे और उस पासवर्ड को अगेन करके आप जो है न्यू सेटअप कर लेंगे। न्यू सेटअप करने के बाद जैसे ही आप अंदर जाएंगे तो आपको सारे अपने बिजनेस की जो इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे देनी होगी। जैसे कि आपका फर्स्ट नेम क्या है, बिजनेस फ़ोन नंबर क्या है, बिजनेस टाइप क्या है, इंडस्ट्री कौन सी है और बिजनेस लाइसेंस क्या है, GST नंबर वगैरह जो है आप यहाँ पे डाल के वैलिडेट करेंगे। वैलिडेट करने के बाद क्या होगा कि नीचे जो है बिजनेस एड्रेस वगैरह में सारी चीज़ें ऑटोमेटिक जो है वो फिल हो जाएंगी। ऑटोमेटिक फिल होने के बाद जैसे ही आप प्रोसीड करेंगे उसके बाद जो है आपका यहाँ पे जो बिजनेस है वो वेरीफाई हो जाएगा और आपका जो Amazon बिजनेस अकाउंट है वो बन जाएगा। अब वेरीफाई होने के बाद आपका जो Amazon बिजनेस अकाउंट है वो बन जाएगा। उसके बाद आप उसको कहीं पे भी लॉगिन कर सकते हो, मोबाइल में, लैपटॉप में, कंप्यूटर में।
आप अपने amazon पे लॉगिन कर लोगे अपने यूज़र नेम और पासवर्ड से जो आपने अकाउंट क्रिएट किया है उससे। अब जब अपने आप लॉगिन कर लोगे तो आपको एक नई चीज़ दिखेगी कि जहाँ पे amazon लिखा आता था वहाँ पे आपको बिजनेस लिखा आएगा, इसके अलावा कोई चेंज नहीं मिलेगा। फिर सिंपली आपको जो भी प्रोडक्ट खरीदना है उसको आप सर्च कर लोगे। सर्च करने के बाद पहले आप ये देख लेना कि उसमें GST invoice का ऑप्शन है कि नहीं है। है तो उस प्रोडक्ट को आप सिंपली नॉर्मल तरीके से, जैसे हम amazon पे कोई भी चीज़ बाय करते हैं, आप उसको बाय कर लोगे। बाय करने के बाद क्या होगा कि जब वो प्रोडक्ट आपके पास डिलीवर हो जाएगा तो उसके साथ में उसका एक इनवॉइस मिलेगा। अब इनवॉइस अगर नहीं आता है या खो जाता है या कुछ भी हो जाता है तो आप amazon पे जाके माई ऑर्डर्स में जाके जो आपने वो प्रोडक्ट खरीदा है उस पर उसका इनवॉइस आप लोग डाउनलोड कर लोगे। अब इनवॉइस डाउनलोड करने के बाद ये discount आपको कैसे मिलेगा? देखो बेसिकली ये होता है GST return, मतलब कि जो प्रोडक्ट आपने amazon से खरीद लिया उस पर जो जीएसटी लगा है वो आपको रिटर्न में मिल जाएगा। मिलेगा कैसे? देखो जिन लोगों का अपना रजिस्टर्ड बिजनेस होता है, अगर आपका है तो आपको पता होगा, या फिर आप अपने किसी क्लोज फैमिली मेम्बर फ्रेंड के पे ये चीज़ लेने वाले थे तो उनको पता होगा। जिनका बिजनेस होता है उनको हर महीने अपनी GST फाइल रिटर्न करानी होती है। तो मान लेते हैं इस मंथ में आपने इसी प्रोसेस से कोई भी प्रोडक्ट amazon से खरीद लिया। अब जब नेक्स्ट मंथ आप अपने बिजनेस की GST फाइल रिटर्न कराओगे, आपके सीए हैं, कंसल्टेंट हैं, जो भी हैं, उनके पास आप अपना जो इनवॉइस है वो लेके जाओगे और उनको बोलोगे कि लास्ट मंथ मैंने amazon से ये प्रोडक्ट खरीदा था और इस पे जो जीएसटी लगा है वो मुझे रिटर्न करा दो, तो वो समझ जाएंगे, आगे का प्रोसेस वो खुद से कर लेंगे। अब बेसिकली वो करेंगे क्या, शॉर्ट में मैं आपको बता देता हूँ। आपसे आपका इनवॉइस ले लेंगे, उसमें जितने परसेंट आपने जीएसटी पे किया होगा, मैक्सिमम 28% हो सकता है, डिपेंड करता है आपने कौन सा प्रोडक्ट लिया है उस पर 18% जीएसटी हो सकता है, 28 हो सकता है, कम ज़्यादा भी हो सकता है। तो जितना भी परसेंट आपने जीएसटी उस प्रोडक्ट पे amazon को दिया था वो यहाँ पे आपको discount में मिल जाएगा। मिलेगा कैसे? जितना भी अमाउंट बैठेगी जो आपने प्रोडक्ट लिया है, जैसे कि हमने पचास हज़ार एग्जाम्पल लिया था, उस पर दस हज़ार नौ सौ के आसपास में हमने टैक्स निकाला था एग्जाम्पल के लिए। तो मान लेते हैं इस मंथ आपको जो बिजनेस है उसमें तीस हज़ार रुपये टैक्स भरना था, तो उसमें से दस हज़ार नौ सौ के आसपास जो आपने amazon से प्रोडक्ट खरीदा था उसमें जीएसटी पे किया था वो लेस हो जाएगा। यानी तीस हज़ार में से दस ग्यारह हज़ार रुपये हम लेस कर देंगे, जो भी अमाउंट है वो उन्नीस हज़ार के आसपास में निकल के आएगी। ये मैं एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ। बाकी आपने जो प्रोडक्ट लिया होगा उसमें जो जीएसटी है वो यहाँ पे लेस हो जाएगा, जितना भी आपको टैक्स भरना था, जो भी लाइबिलिटी आप पे बन के आएगी। तो इस तरीके से आप इनडायरेक्टली amazon से 28% discount ले सकते हैं। लेकिन अब ये चीज़ करने से पहले ऐसा नहीं है कि आप सारी चीज़ें ऐसे अपना amazon बिजनेस अकाउंट बना के आप सारी चीज़ें अपने बिजनेस पे ही खरीदे जा रहे हैं। कुछ भी खरीदने से पहले आपके जो कंसल्टेंट हैं, जो भी एडवाइज़र हैं, उनसे आप एक बारी पूछ लें कि क्या-क्या मैं ऐसे परचेज़ कर लूँ, कौन-कौन सी चीज़ें बाद में एडजस्ट हो जाएंगी, नहीं तो बाद में आपको प्रॉब्लम भी हो सकती है। ऐसा नहीं है कि आप सारी चीज़ें amazon से अपने बिजनेस अकाउंट पे खरीदे जा रहे हैं और बाद में उनका GST return ले लेंगे। तो पहले कुछ भी लेने से पहले आपके जो एडवाइज़र हैं, जो सीए हैं, जो भी हैं, उनसे आप कंसल्ट कर सकते हैं, पूछ सकते हैं कि क्या-क्या मैं ले लूं जो कि बाद में एडजस्ट हो सकता है। तो इस तरीके से आप amazon पे 28% GST return में ले सकते हो या discount ले सकते हो। सिंपल तरीके से मैंने बताने की कोशिश करी है। होपफुली आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। लगा है तो भाई लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना ऐसे और वीडियोस देखने के लिए। और आप चाहो तो मुझे भाई Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.